दोस्तों मैं हूँ रंजन कुमार और आज आपके लिए जो सल्यूशन मैंने किया है 36 इंच CRT LG TV का चुकि दोस्तों इसमें बिलिंग कर रहा था इसका फ्रेंट पैनल तो मैंने सारे सप्लाईओं को मापा जिसमें हमारा 110 या कोई भी सप्लाई धंग से नहीं बन रहा था दोस्तों इस कंडिशन में जब आपका सेट बार बार किसी भी कलर टीवी का बिलिंग करे तो आप सारे सप्लाईओं को माप ले यदि आपके सप्लाई में 110 ओके फिर भी बिलिंग हो रहा है तो यह आपका डाइवर सेक्शन का फोल्ट हो सकता है या ओसिलेटर सेक्शन में कोई रेस्टेंस कटने के बज़ा से भी होता है तो चुकि हमारा सेट में प्रोबलम था दोस्तों यहां 110 हमारा या कोई भी सप्लाई धंग से नहीं बन रहा था तो हमने दोस्तों यह resistance इसमें मैंने coupler को भी चेक गया कॉपलर ओक्य था दोस्तों फिर भी supply हमारा नहीं बन आ था कोई भी supply तो मैंने क्या क्या दोस्तों str pin सब सारे को निकाल लिया ओपन करके मैंने एक-एक resistance चेक किया जिसमें resistance आच 137 का value जो है शिफ्ट हो चुगा था और इसके जगव मेगा ओम में कुछ पॉइंट दर्साता था जो मैंने 5.6 ओम का अलग PCB से निकाल के रिस्टेंस लगाया तो हमारा सप्लाई साड़ा बन चुका दोस्तों तो इसमें मैंने डमी बोल पर भी चेक किया है दोस्तों 110 परफेक्ट दे रहा है लगा के तो मैं दिखा रहा हूं दोस्तों ये रिस्टेंस था देख लें मैं जूम करके देखता हूं दोस्तों ये रिस्टेंस था 5.6 ओम का जो की बेल्यू इसका शिफ्ट हो चुका था आप इस कंडिशन में जाए तो सबसे पहले सप्लाई को देख लें नहीं पोड़ता है तो आप SMPS जो है उसका पावर सेक्शन में एक एक रेस्टेंस को चेक किजिए रेस्टेंस शिफ्ट हो चुकता है कौपलर के मैं दिखा रहा है कि पीन नमबर दोस्तों पीन नमबर दो पर लगावा रेस्टेंस देख रहे हैं दोस्तों विच्छीं के पाच यह तो दोस्तों यह देख लें पूरा PCB यह अल्ट्रास्लिम 36 इंच के लिए है देख लिजए तो आप इस तरह से सॉल्यूशन कर सक अग्ले स्रीज में मैं यह एस टी, बना के दिखांगा इस बौर्ड फिर चुकि दोस्तों मैंने जो जिस कस्तमर्स का मैंने यह लिया था बॉर्ड ठीक करना देख दे, दोस्तों तो इसमें यह च्छी नहीं बन रहा था, चुकि ऑकोट सोड था कि इसी मेकनिक ने खोला था क्योंकि मैंने सारा सप्लाइ मापा मैंने बता दिया नहीं बन रहा था तो आप कॉपलर के पी नंबर दो पर रेजिस्टेंस चेक किजिए LG सेट हो तो आप बेद धड़क रेजिस्टेंस एट हंड़ेट थ्री सेबन को चेक किजिए यह रेजिस्टेंस कटा था दोस्ते थैंक यू आचिमाना अर्टेक